सब्सक्राइब कीजिए Matty English चैनल को और बेल आइकन को दबाइए हमारे लेटेस्ट वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए।
Hello friends, welcome back to Matty English. आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट वर्ड्स जिनको सुनकर आप कहेंगे कि हम इन्हें बहुत ही ज़्यादा सिंपल वे में बोलते थे, क्योंकि ये वर्ड्स बहुत ही सिंपल हैं और कहने में बहुत ही अट्रैक्टिव लगते हैं, लेकिन अगर इन्हें सिंपल वे से कहते हैं तो उतना मज़ा नहीं आता है जितना कि एक नेटिव स्पीकर अपनी स्पीकिंग के दौरान उन वर्ड्स को कुछ डिफरेंट तरीके से प्रोनाउंस करता है, डिफरेंट तरीके से बोलता है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं 10 ऐसे वर्ड्स जिन्हें आप बहुत ही सिंपली बोलते हैं और ये ऐसे वर्ड्स हैं जो कि आपकी इंग्लिश को और भी ज़्यादा इंप्रूव करेंगे। तो वीडियो का एंड तक देखते रहिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो। चलो friends, my name is Matty, you are watching Matty English, so let's start. आज का सबसे पहला वर्ड है हेवायर। हेवायर एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है खराब या फिर गड़बड़। अगर कोई चीज़ आउट ऑफ ऑर्डर हो जाए या फिर कोई चीज़ आउट ऑफ कंट्रोल हो जाए तब हम हेवायर का यूज़ करते हैं। जैसे कि if something go haywire means it stops working. जैसे my computer is out of order. आप बहुत बार कहते होंगे कि मेरा कंप्यूटर काम नहीं कर रहा है, मतलब चल नहीं रहा है, तो my computer is out of order. अब आप इसे कह पाएंगे हेवायर की हेल्प से। My computer, my mobile, my TV has gone haywire, मतलब कि वो खराब हो गया है, तब हम उसे हेवायर कहते हैं। Our radio went haywire, मतलब कि हमारा रेडियो काम नहीं कर रहा है, मतलब रेडियो खराब हो गया, उस सेंस में हम कहते हैं हेवायर को। तो अगर कोई चीज़ काम ना करे, कोई चीज़ आउट ऑफ ऑर्डर हो जाए तो हम हेवायर का यूज़ करते हैं। इसी तरह से अगर कोई चीज़ आउट ऑफ कंट्रोल हो जाए तो भी हम हेवायर का यूज़ करते हैं। जैसे he is going out of control with pain, मतलब कि उसे इतना दर्द हो रहा है कि वो काबू से बाहर जा रहा है, मतलब उसे दस-दस लोग पकड़ रहे हैं लेकिन वो उनके काबू में नहीं आ रहा है, तो भी हम हेवायर का यूज़ करते हैं। तो इस आउट ऑफ कंट्रोल को हम हेवायर से रिप्लेस कर सकते हैं। He is going haywire with pain, he is going haywire with pain, मतलब कि वो दर्द से करा रहा है और लोग उसे पकड़ रहे हैं लेकिन वो काबू में नहीं आ रहा है, उस सेंस में हम हेवायर का यूज़ करते हैं। अगला वर्ड है keep your nose out. Keep your nose out का मतलब होता है से दूर रहो, मतलब कि अगर आप कोई काम कर रहे हैं और आप सेफ्टी चाहते हैं तो आप दूसरों को कहते हैं अरे तू दूर रहे मैं खुद कर लूँगा, तो उस सेंस में हम कीप योर नोज आउट का यूज़ करते हैं। या फिर कभी अगर आप कोई बिजनेस शुरू कर रहे हैं, कुछ बिजनेस चला रहे हैं, दूसरा आपको टांग अड़ा रहा है, तू तो नहीं कर पाएगा, तू तो नहीं कर पाएगा, आप उसे कह देते हैं आप दूर रहिए, मैं अपने काम से काम कर लूँगा, आप अपने काम से काम रखिए। उस सेंस में हम से दूर रहो को बताने के लिए कीप योर नोज आउट का यूज़ करते हैं। जैसे मेरे काम से दूर रहो, मेरे काम से दूर रहो। Keep your nose out of my work या फिर keep your nose out of my business, मतलब कि मेरे काम से दूर रहो, मेरे बिजनेस से दूर रहो, या फिर मैं जो काम कर रहा हूँ उससे दूर रहो। तो उस सेंस में हम कीप योर नोज आउट का यूज करते हैं। इसी तरह से मेरे खाने से दूर रहो, अपना खाना खाओ। मेरे खाने से दूर रहो, अपना खाना खाओ। हम दोनों को बराबर खाना मिला है, एक जैसा खाना मिला है, तो तुम अपना खाओ ना, मेरा खाना क्यों खा रहे हो। उस सेंस में भी हम कीप योर नोज आउट का यूज करते हैं। जैसे keep your nose out of my food, try yours, या फिर eat yours. Keep your nose out of my food मतलब मेरे खाने से नजर हटा लो, दूर रहो। ट्राई योर्स, अपना खाओ, ईट योर्स, अपना खाओ। उस सेंस में हम कीप योर नोज आउट का यूज करते हैं। अगर आप अपने फ्रेंड की समस्या दूर करने गए और उल्टा हो गया, उसने आपसे कह दिया it's not your problem so keep your nose out of it. It's not your problem so keep your nose out of it, मतलब ये तुम्हारी समस्या नहीं है, इससे दूर रहो भाई। उस सेंस में हम यूज करते हैं कीप योर नोज आउट का। बहुत ही अच्छा वर्ड है। कैसा लगा ये वर्ड कमेंट में ज़रूर बताइएगा और इसके दो से तीन सेंटेंसेस बनाकर मुझे ज़रूर भेजिएगा। आपको एक आइडिया दे दिया है कि किस तरह से सेंटेंसेस बनाए जाते हैं। अगला वर्ड है काउंट ऑन। काउंट ऑन का मतलब होता है भरोसा करना। देखिए एक एग्जाम्पल देता हूँ, आपको समझ में आ जाएगा। आजकल हमारे इंदौर में ऐसी बारिश हो रही है कि चली तो चांद तक, नहीं तो रात तक, मतलब कि कभी होती है कभी नहीं होती है, वो होती है तो बड़ी गजब की होती है। तो हम छाता ले जाना भूल जाते हैं कभी कभार, तब इसे बनाते हैं इस सेंस में काउंट ऑन का यूज़ करके। I didn't count on rain and forgot to bring an umbrella. I didn't count on rain and forgot to bring an umbrella, मतलब कि मैंने ध्यान नहीं रखा कि बारिश आएगी और बारिश आ गई, मतलब कि बारिश से भरोसा हट गया मेरा। I didn't count on rain and forgot to bring an umbrella, और अम्ब्रेला लाना भूल गया, छाता लाना भूल गया। तो इस सेंस में हम यूज करते हैं काउंट ऑन का। काउंट ऑन मतलब किसी चीज पर भरोसा करना। I didn't count on rain, मैंने बारिश पर भरोसा नहीं किया। उस सेंस में हम यूज करते हैं काउंट ऑन का। You can always count on me in problem. You can always count on me in problem, मतलब कि तुम जब भी समस्या में हो मुझे याद कर सकते हो, मुझ पर भरोसा कर सकते हो। उस सेंस में हम यूज करते हैं काउंट ऑन का। Indian team supporters were counting on Dhoni and India ended up winning. Indian team supporters were counting on Dhoni and India ended up winning, मतलब कि भारतीय टीम के जो समर्थक थे उन्हें धोनी पर विश्वास था और यहाँ पर भारत जो है वो जीत गया, आखिरकार भारत जीत गया। तो यहाँ पर इस सेंस में हम यूज करते हैं काउंट ऑन का, मतलब कि भरोसा करना किसी चीज पर, टू काउंट ऑन।
अगला वर्ड है बैक ऑफ। बैक ऑफ का मतलब होता है अपने काम से काम रखना या पीछे हट जाना। उस सेंस में हम बैक ऑफ का यूज करते हैं। मान लीजिए कोई हाथ बटाने आया और आपने कह दिया पीछे हट जाओ, हम खुद कर लेंगे, तब बैक ऑफ का यूज किया जाता है। जैसे just back off and let me do it myself, just back off and let me do it myself, मतलब कि पीछे हट जाओ, मुझे खुद करने दो। तो यहाँ पर उस सेंस में हम यूज करते हैं बैक ऑफ का मतलब। अब किसी को वार्न कर देते हैं गुस्से से, back off, just back off, I can do it myself, मतलब कि मैं अपने आप कर सकता हूँ, जस्ट बैक ऑफ। तो उस सेंस में हम यूज करते हैं बैक ऑफ का। एक और बहुत ही अच्छा सेंटेंस आपको बताता हूँ, एक्चुअली मैं दो सेंटेंस और बताऊंगा, बहुत ही इंटरेस्टिंग सेंटेंस है, आपको इसमें नए वर्ड्स भी सीखने को मिलेंगे। The dog growled at me when I went to him, so I backed off. The dog growled at me when I went to him, so I backed off. मतलब कि जब मैं डॉग के पास गया, कुत्ते के पास गया, तो मुझे घूरा, ग्राउल्ड एट मी, और मैं पीछे हट गया, मतलब कि मुझे डर के मारे पीछे हटना पड़ा। तो उस सेंस में हम बैक ऑफ का यूज करते हैं। इसी तरह से the angry dogs were barking at me, so I waved a stick and backed them off. The angry dogs were barking at me, so I waved a stick and backed them off. मतलब कि मैंने छड़ी निकाली और उन्हें भगा दिया, पीछे कर दिया। गुस्से से भरे थे वो कुत्ते और मेरे ऊपर भौंक रहे थे, तो मैंने अपनी छड़ी निकाली और उन्हें पीछे कर दिया। उस सेंस में भी हम बैक ऑफ का यूज़ करते हैं। बहुत ही अच्छे सेंटेंसेस हैं, आप इन्हें daily life में ज़रूर कहते होंगे, लेकिन इंग्लिश में इन्हें कुछ इस तरह से बनाया जाता है। आज का पांचवा वर्ड है स्टिंक। स्टिंक का मतलब होता है बहुत ही गंदी बदबू आना, मतलब कि अब बदबू तो ऑलरेडी गंदी होती है, तो मैं क्या ये बोल रहा हूँ, बुरी स्मेल आना, बहुत ही ज़्यादा ख़राब जब स्मेल आती है ना, उसे हम कहते हैं स्टिंक। जैसे सिगरेट की स्मेल हो सकती है, अगर किसी को पसंद नहीं है तो उससे बहुत बुरी लगती है। इसी तरह से अल्कोहल की जो स्मेल होती है वो भी बहुत ज़्यादा बुरी होती है, तो बुरी स्मेल आना उसे स्टिंक कहा जाता है, ये एक वर्ब है। इसी तरह से इसे अगर एडजेक्टिव की तरह यूज़ किया जाए तो ये स्टिंकी बन जाता है। Stinky, if something is stinky means बहुत ही ज़्यादा बेकार है वो चीज़, उसे हम स्टिंकी कहते हैं। जैसे तुम्हारे पास से सिगरेट की बू आ रही है, तुम्हारे पास से सिगरेट की बू आ रही है, यू स्टिंक ऑफ सिगरेट्स, तुम्हारे पास से सिगरेट की बू आ रही है। इसी तरह से तुम्हारे पास से अल्कोहल, शराब की बू आ रही है, यू स्टिंक ऑफ अल्कोहल, तुम्हारे पास से शराब की बू आ रही है, यू स्टिंक ऑफ अल्कोहल। इस तरह से हम यूज करते हैं स्टिंक का। अगर आपको इसे एडजेक्टिव की तरह कहना है तो आप कहेंगे स्टिंकी।
पिछला वर्ड और ये वर्ड मिलाकर एक सेंटेंस बनाते हैं। Back off your stinky dog. Back off your stinky dog मतलब अपने डॉग को पीछे कर लो, बहुत ज्यादा बदबू मार रहा है। Your stinky dog, this is your stinky dog, this is a stinky dog मतलब कि बहुत ही ज्यादा बदबू मार रहा है कुत्ता। उस सेंस में हम यूज करते हैं स्टिंकी का। तो स्टिंकी डॉग मतलब कि डॉग की क्वालिटी बता रहा है कि वो बहुत ही ज़्यादा बदबूदार है, उसे हम कहेंगे stinky dog. Back off your stinky dog, अपने डॉग को पीछे कर लो, बहुत बदबू मार रहा है। उस सेंस में हम स्टिंकी का यूज करते हैं। अगला वर्ड है हश। हश के दो मतलब। पहला तो आप किसी को वार्न करने के लिए कहते हैं श्श, तो उसे हम हश कहते हैं। इसी तरह से हश का मतलब होता है शांत, चुप चाप, एकदम शांति वाला काम, उसे हम कहते हैं हश। जैसे आप इस सेंटेंस से बहुत ज़्यादा वाकिफ होंगे क्योंकि स्कूल तो हर बंदा गया है। सेंटेंस है, When principal came in, a hush fell over the classroom. When principal came in, a hush fell over the classroom मतलब कि जैसे ही प्रिंसिपल अंदर आए एकदम शांति वाला माहौल छा गया क्लास में। वैसे हमारे प्रिंसिपल भी बहुत ज़्यादा खतरनाक थे, इसलिए सेंटेंस मैंने बनाया है। बहुत ही अच्छा सेंटेंस है, आपके प्रिंसिपल भी ऐसा ज़रूर करते होंगे। अगर करते थे तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। फिलहाल इस तरह से आप हश का यूज़ करके सेंटेंस को बना सकते हैं। वो शांति वाला माहौल जब हो जाए ना, एकदम चुपचाप माहौल हो जाए, उसे हम हश कहते हैं। आप किसी को चमकाने के लिए भी हश का यूज़ कर सकते हैं। कैसे? इस तरह से। You will wake up the baby, you will wake up the baby. शांति रखो, धीरे, चुपचाप रहो, वरना तुम बच्चे को जगा दोगे। You will wake up the baby. किसी को वार्न करना, उस सेंस में भी हम हश का यूज करते हैं। इसी तरह से यहाँ पर एक मैच वाला सेंटेंस बनाते हैं। क्रिकेट मैच के आप दीवाने हैं तो एक सेंटेंस देख ही लेते हैं। When Brett Lee gets a wicket of Virat Kohli, a hush fell over the stadium. When Brett Lee gets a wicket of Virat Kohli, a hush fell over the stadium. मतलब कि ब्रेट ली ने जैसे ही विराट कोहली का विकेट लिया, पूरे स्टेडियम में शांति छा गई। उस सेंस में भी हम हश का यूज करते हैं। इस तरह से हम सेंटेंस बनाते हैं इस पर्टिकुलर वर्ड हश के। आपको हश पता होगा, लेकिन यहाँ पर इस तरह से आप उसे नहीं जानते होंगे। आपने हश मनी सुना होगा, हश मनी। हश मनी बोले तो रिश्वत का पैसा, जो पैसा रिश्वत से मिलता है उसे हम हश मनी कहते हैं। तो इस तरह से आप हश का यूज कर सकते हैं। अगला वर्ड है get on someone's nerve. Get on someone's nerve का मतलब होता है किसी को चिढ़ा देना। मतलब जब किसी को चिढ़ छूट जाए, आपको चिढ़ छूट जाए किसी चीज से, तो उसे हम कहते हैं गेट ऑन समवन्स नर्व। जैसे कि Your dog is whining, your dog is whining, he is getting on my nerves. Your dog is whining, he is getting on my nerves, मतलब कि जब वाइनिंग, वाइनिंग का मतलब होता है कि वो जो कुत्ता जब बहुत लंबी आवाज़ निकालता है, बहुत देर तक हू करके वो जो आवाज़ निकलती है ना, उसे हम कहते हैं वाइनिंग। Your dog is whining is getting on my nerves, मतलब मुझे बहुत चिढ़ छूट रही है इस आवाज़ से, इसे बंद कराओ। तो उस सेंस में हम यूज़ करते हैं गेट ऑन समवन्स नर्व का। Your dog is whining, उस सेंस में हम इसे यूज़ कर रहे हैं। इसी तरह से don't shout, you are getting on my nerves. Don't shout, you are getting on my nerves, मतलब कि चिल्लाओ मत, मुझे चिढ़ छूट रही है। मतलब आप पहले गुस्से में और सामने वाला आपको चिल्ला रहा है तो आपको चिढ़ छूटेगी सही, तो आप कहेंगे don't shout, you are getting on my nerves. उस सेंस में हम यूज करते हैं गेट ऑन समवन्स नर्व्स का। आइए देखते हैं कुछ और sentence. She is always used to sobbing, it really gets on my nerves. She is always used to sobbing, it really gets on my nerves, मतलब वो हर समय सिसकती रहती है। It really gets on my heart, मतलब मुझे इसे चिढ़ छूटती, मुझे अच्छा नहीं लगता। उस सेंस में हम यूज करते हैं इस particular word get on someone's nerves का। कैसा लगा ये वर्ड कमेंट में जरूर बताइएगा। अगला वर्ड है act one's age. Act one's age का मतलब होता है बच्चों जैसा व्यवहार करना। अगर कोई भी व्यक्ति एकदम उम्र बचपन की, दिल बचपन का वाले काम करे तो उसे हम कहते हैं एक्ट वंस एज, मतलब कि अपनी उम्र का लिहाज करो, थोड़ा बच्चा मत बनो, क्या बच्चे बन रहे हो। उस सेंस में हम यूज करते हैं एक्ट वंस एज का। जैसे don't be silly and act your age. Don't be silly and act your age, मतलब कि मूर्ख मत बनो, अपनी उम्र का लिहाज करो। मतलब कभी-कभी क्या होता है कि बच्चे इतने ज़्यादा बन जाते हैं आप, मतलब आपकी उम्र बड़ी है और बच्चे वाले काम कर रहे हो, उम्र बचपन की, दिल बचपन का, तो कभी-कभी सामने वाले को चिढ़ भी छूट जाती है, अरे क्या कर रहे हो यार, ये मूर्ख मत बनो। Don't be silly and act your age, मतलब कि मूर्ख मत बनो, अपनी उम्र का ध्यान रखो, लोग क्या कहेंगे, लोग हंसेंगे। तो उस सेंस में हम कहते हैं एक्ट वंस एज, मतलब कि बच्चों जैसा व्यवहार करना। अगला वर्ड है sock it to someone. Sock it to someone का मतलब होता है किसी पर धावा बोल देना, किसी पर अटैक कर देना, उसे हम कहते हैं सॉक इट टू समवन। जैसे I socked it to that guy, I socked it to that guy, मतलब कि मैं उस लड़के पर धावा बोल दिया। क्यों धावा बोल दिया? Because he was not behaving well. उस सेंस में हम यूज करते हैं सॉक इट टू वंस या फिर सॉक इट टू समवन, मतलब कि किसी पर धावा बोल देना। इसी तरह से दूसरा सेंटेंस।
Sock it to them guys, I know we can beat them. Sock it to them guys, I know we can beat them, मतलब कि हमला कर दो, अटैक कर दो, मैं जानता हूं कि हम जीत सकते हैं। उस सेंस में हम यूज करते हैं सॉकेट टू वन का। मतलब वन की जगह पर आप किसी भी पर्सन को ले सकते हो जो कि उस हमले का शिकार हो रहा है, जिसे मारा जा रहा है। उस सेंस में हम यूज करते हैं इस particular word sock it to one या सॉकेट टू समवन का। कैसा लगा ये वर्ड कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और आज का दसवां वर्ड बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग वर्ड है जो कि आपने शायद ही सुना होगा। आप इस वर्ड की जगह पर एक वर्ड कहते होंगे you are foolish, you are silly, लेकिन वो इतना मज़ेदार नहीं है। आप इस एक्सप्रेशन को कहिए, मज़ा आ जाएगा। वर्ड है soft in the head. Soft in the head का मतलब होता है मूर्ख या फिर जड़ बुद्धि। आप समझ सकते हैं इसे किस कॉन्टेक्स्ट में यूज किया गया है। सॉफ्ट इन द हेड मतलब कि अंदर से बिल्कुल कोमल, नाजुक, जितना ज़्यादा दिमाग ही नहीं चलाया तो वो क्या कुछ काम करेगा। वो मूर्ख है, जड़ बुद्धि है, उसका दिमाग एकदम बस फ्रीज होकर पड़ा है, उसे हम कहते हैं सॉफ्ट इन द हेड, मतलब कि मूर्ख या फिर जड़ बुद्धि। सेंटेंस है you sold the bike and bought a bicycle, how could you be so soft in the head. You sold the bike and bought a bicycle, how could you be so soft in the head, मतलब कि तुमने बाइक बेच दी, साइकिल खरीद ली, तुम इतने मूर्ख कैसे हो सकते हो। उस सेंस में हम यूज करते हैं इस particular word soft in the head का, मतलब कि आज घर घर की जरूरत है कि एक बाइक तो होनी ही चाहिए, और आप साइकिल पर बिठाकर किसी को ले जाएंगे क्या, कितनी पावर लगती है साइकिल चलाने में। तो यहाँ पर उन्होंने साइकिल खरीद ली, तो how could you be so soft in the head, मतलब कि तुम इतने मूर्ख कैसे हो सकते हो यार। उस सेंस में यूज करते हैं सॉफ्ट इन द हेड का। दूसरा sentence, don't take it to heart, he is a little soft in the head. Hey man, don't take it to heart, he is a little soft in the head, मतलब कि इसे दिल पर मत लो यार, दिल पर मत लो, वो थोड़ा सा मूर्ख किस्म का इंसान है, थोड़ा सा मूर्ख है, जड़ बुद्धि है, इसे दिल पर मत लो। Don't take it to heart, he is a bit soft in the head, या फिर he is a little soft in the head. इस तरह से हम यूज करते हैं सॉफ्ट इन द हेड का, मतलब कि अगर कोई इंसान मूर्ख है, जड़ बुद्धि है, जो अपना दिमाग नहीं लगाया है, बिल्कुल विटलेस है, उसे हम कहते हैं सॉफ्ट इन द हेड, मतलब कि मूर्ख। सो फ्रेंड्स, कैसी लगी वीडियो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो इसे एक लाइक जरूर कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ में इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा व्हाट्सअप या फिर फेसबुक पर, जहां आपका मन करे, क्योंकि ऐसे वर्ड्स हैं जो हर व्यक्ति को कुछ इस तरह से बोलने चाहिए, जो कि बहुत ही सिंपली आप कहते होंगे, लेकिन आपको इस तरीके से कहेंगे तो बहुत ही अच्छा लगेगा। इसमें से कुछ ऐसे वर्ड्स भी थे जो आपको नहीं पता थे, इसलिए उन्हें यूज़ ज़रूर कीजिएगा और कॉमेंट बॉक्स में इनके सेंटेंसेस बनाकर टाइप ज़रूर कीजिएगा, मुझे बहुत अच्छा लगेगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आपको ये सारे वर्ड्स धीरे-धीरे हमारी वेबसाइट पर मिल जाएंगे। तो यहाँ पर 26 तारीख को वेबसाइट लॉन्च हो रही है, तो बिल्कुल पहले सब्सक्राइबर ज़रूर बनिएगा। फिलहाल के इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।